Zrumbesh.
ये Radio Zrumbesh Urdu की आवाज़ है। आज जुमे का दिन तीस अप्रैल और साल दो हज़ार इक्कीस है और मैं हूं आपका मेज़बान दोस्तेन मुराद Baloch. Radio Zrumbesh के आज की न्यूज़ बुलेटिन में Balochistan समेत इलाकाई और आलमी ख़बरें शामिल हैं। आइए सबसे पहले Balochistan से मुताल्लिक़ ख़बरें सारेन Baloch से सुनते हैं।
पसनी में काबिज़ पाकिस्तानी फोर्स कोस्ट गार्ड की गाड़ी पर नामालूम अफराद ने दस्ती बम से हमला किया है, जिसके नतीजे में काबिज़ एहलकारों के जानी और माली नुकसानात की इतला मिली है। हमारे नामानिगार के मुताबिक पसनी के मरकज़ में हाई सेकेंडरी स्कूल के ग्राउंड में Pakistan कोस्ट गार्ड की गाड़ी को नामालूम अफराद ने दस्ती बम हमले का निशाना बनाया और फ़रार हो गए। बुध की शाम केच की तहसील दश्त में मुसल्लह अफराद ने पिट्टोक के मकाम पर काबिज़ पाकिस्तानी फ़ौज की एक चौकी पर स्नाइपर से हमला करके एक एहलकार को हलाक किया है। दूसरी तरफ कलात के इलाके शेखड़ी में मुसल्लह अफराद ने एक मोबाइल टावर को बारूदी मवाद से उड़ा दिया है, जिससे इलाके में फ़ोन सर्विस मुअत्तल हो गई है। दश्त पिट्टोक हमले की जिम्मेदारी Balochistan लिबरेशन फ्रंट के तर्जुमान मेजर गोहराम Baloch ने कबूल करते हुए कहा कि बुध की शाम बी एल एफ के सरमचारों ने केच में दश्त के इलाके पिट्टोक में कायम फौजी चौकी पर स्नाइपर से हमला करके एक एहलकार को हलाक किया। मेजर गोहराम Baloch ने मजीद कहा है कि काबिज़ पाकिस्तानी फोर्सेस पर हमले मकबूजा Balochistan की आज़ादी तक जारी रहेंगे। पंजगूर में काबिज़ पाकिस्तानी फोर्सेस ने एक नौजवान को हिरासत में लेकर लापता कर दिया है। Radio Zrumbesh को मिलने वाले इतलात के मुताबिक नौजवान को काबिज़ पाकिस्तानी फोर्सेस ने बीस रोज़ कबल पंजगूर के नवाही इलाके ग्वारगो से हिरासत में लेकर लापता किया है, जिसकी शनाख्त सलाउद्दीन वलद मोहम्मद यूसुफ सकनय बोनिस्तान के नाम से हुई है। काबिज़ पाकिस्तानी फोर्सेस ने सलाउद्दीन को उस वक्त हिरासत में लेकर लापता कर दिया है जब वो दीगर दोस्तों के हमरा पिकनिक मनाने जा रहे थे। सलाउद्दीन इससे पहले भी जबरी गुमशुदगी का शिकार हुआ है। दूसरी तरफ केच के इलाके मंद गोबुर्द से चौदह महीने कबल काबिज़ पाकिस्तानी फौज के हाथों जबरी तौर पर लापता होने वाले परवेज़ अहमद वलद रसूल बख्श सकनय गोबुर्द मंद बाजियाब हो गए हैं।
Balochistan लिबरेशन फ्रंट के सरबराह डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच और Baloch National Movement के साबिक जनरल सेक्रेटरी रहीम बलोच एडवोकेट ने Balochistan में डेथ स्क्वाड के हवाले से साउथ एशिया प्रेस की रिपोर्ट को सराहा है। रहीम बलोच एडवोकेट ने रिपोर्ट का लिंक शेयर करते हुए कहा, किराए के कातिल, डेथ स्क्वाड और इस्लामी इंतहा पसंदों का इस्तेमाल पाकिस्तानी फ़ौज और एजेंसियों का पुराना हरबा है। उन्होंने ऐसे अनासर को बंगालियों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया और अब एक तवील अरसे से Baloch आज़ादी की तहरीक और हमसाया ममालिक के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं। Balochistan लिबरेशन फ्रंट के रहनुमा डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच ने भी यके बाद दीगर अपने ट्वीट्स की लड़ी में अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी ताकतों से अपील की है कि वो पाकिस्तानी फ़ौज और उसके डेथ स्क्वाड्स के ज़रिए Baloch नस्ल कुशी को रोकने में मदद करें। उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ साउथ एशिया प्रेस में इस बारे में शाये होने वाली तहकीकाती रिपोर्ट की तारीफ़ की और इसे दुनिया के लिए आंखें खोलने वाली करार दिया। उनका कहना था कि पाकिस्तानी फ़ौज रोज़ अव्वल से ही Baloch आज़ादी की तहरीक के ख़िलाफ़ किराए के कातिल इस्तेमाल कर रही है, जिन्होंने हज़ारों बलोचों को कत्ल किया। अब पाकिस्तानी फ़ौज उन्हें सियासी इदारों की शक्ल में ढाल रही है। उन्होंने कहा कि शफीक मेंगल और असलम बिजिंजो जैसे डेथ स्क्वाड के सरगना गुज़िश्ता इंतखाबात में National पार्टी के इत्तेहादी थे, जबकि Baloch आज़ादी पसंदों ने हुकूमत की पुश्त पनाही हासिल होने वाले उन डेथ स्क्वाड को बेनकाब किया और उनके हाथों कत्ल होने वाले अफराद की इज्तिमाई कब्रें Balochistan के मुख्तलिफ मकामात से मिले। दूसरी तरफ Balochistan की कठपुतली हुकूमत ने इन किराए के कातिलों की पुश्त पनाही की है। ये ख़ास तौर पर अहले Baloch नौजवानों को जबरी तौर पर लापता और कत्ल कर रहे हैं। उन्होंने कहा, हम अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी ताकतों से अपील करते हैं कि वो बदमाश फ़ौज और उसके किराए के कातिलों के हाथों Baloch नस्ल कुशी को रोकें। यूनिवर्सिटी ऑफ Balochistan को कोरोना वायरस के पेश नज़र बंद कर दिया गया है। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया की तरफ से जारी एक नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात पंद्रह जून तक मुलतवी किए गए हैं, जबकि यूनिवर्सिटी हॉस्टल में मुकीम तलबा को तीस अप्रैल तक हॉस्टल खाली करने की हिदायत भी की गई है। दूसरी तरफ डिप्टी कमिश्नर क्वेटा के दफ्तर से जारी होने वाले एक हुक्मनामे के मुताबिक National कमांड ऑपरेशन सेंटर के हुक्म पर हफ्ते में दो रोज़ जुमेरात और जुम्मे को तमाम कारोबार मुकम्मल तौर पर बंद होंगे, जबकि petrol pumps, medical stores, vaccination centres, fruit सब्जी, पोल्ट्री, बेकरी, दूध दही और तंदूर वगैरह की दुकानें खुली रहेंगी। हिदायतनामे के मुताबिक तमाम दुकानें शाम छः बजे से सुबह छः बजे तक बंद रहेंगी। तमाम होटल्स, रेस्टोरेंट्स, चाय खाने और जूस शॉप्स सिर्फ और सिर्फ पार्सल टेक अवे की खिदमात फराहम करेंगे। किसी भी होटल, रेस्टोरेंट, चाय खाने और जूस की दुकानों के अंदर और बाहर लोगों को बैठने की इजाज़त नहीं होगी।
तुरबत में कोह मुराद ज़ियारत कमेटी की तरफ से ज़ायरीन को कहा गया है कि रवां साल कोरोना की वजह से कोह मुराद पर रमज़ान का रिवायती सालाना इज्तिमा नहीं होगा। ऑल Pakistan मुस्लिम ज़िक्री अंजुमन के जनरल सेक्रेटरी हबीब हसन ने ज़िक्री फ़िरक़े के नाम पैगाम जारी करते हुए कहा है कि ज़ियारत बंद करने का फ़ैसला मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए हुकूमती हिदायत पर किया गया है। ये आलमी वबा है जिसने पूरी दुनिया को मुतासिर किया हुआ है। कुछ दोस्त नादानी में एहतजाज का ऐलान कर रहे हैं। इन दिनों में एहतजाज से कुछ हासिल नहीं होगा, मुतासिर हमारे ही लोग होंगे। उन्होंने ज़िक्रियों से अपील की है कि वो किसी भी एहतजाज का हिस्सा ना बने। बयान में कहा गया है कि ज़ियारत कमेटी के फ़ैसले के बाद तमाम अफराद से गुजारिश है कि ज़ियारत जाने के लिए जिन ज़ायरीन ने पैसे इकट्ठे किए हैं वो वबा के दिनों में अपने करीबी ज़रूरतमंद अफराद, ईदी फाउंडेशन, ओस्त वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन या दूसरे ऑर्गेनाइजेशन की मदद करें। तुरबत में बॉर्डर ट्रेड यूनियन ने उनतीस अप्रैल को सीपेक शाहरा पर धरना इंतज़ामिया की यकीन दहानी पर मुअख्खर कर दिया। बॉर्डर ट्रेड यूनियन के जनरल सेक्रेटरी गुलजार दोस्त का कहना था कि डिप्टी कमिश्नर केच ने एक मुलाकात में उन्हें बॉर्डर का मसला हल कराने के लिए यकीन दहानी कराते हुए कहा है कि इस बारे में चीफ सेक्रेटरी Balochistan और आई जी एफ सी के साथ खातिर ख्वाह और नतीजा खेज़ बातचीत हुई है, इसलिए बॉर्डर ट्रेड यूनियन जुमेरात को सीपेक शाहरा पर होने वाला रोड ब्लॉक मुअख्खर कर दें ताकि बातचीत में मज़ीद पेशरफ्त की गुंजाइश पैदा हो सके।
ये थी सारन बलोच जो Balochistan से मुताल्लिक़ ख़बरें सुना रही थी। अब पेश खिदमत हैं आलमी और इलाकाई ख़बरें। बंदोबस्त Pakistan खैबर पख्तूनख्वा के इलाके जुनूबी वज़ीरिस्तान में चार दिन कबल लद्दा डिवीज़न के इलाके बीबी ज़ई में एफ सी अहलकारों की फायरिंग से हलाक होने वाले दो नौजवान कलामुद्दीन और इनामुल्लाह के कत्ल के खिलाफ तहसील बिल्डिंग मकीन के सामने हज़ारों अफराद का धरना जुमेरात के रोज़ तीसरे दिन भी जारी रहा, जिसके बाद जुमेरात को आई जी एफ सी साउथ ने दरे महसूद कबीले के अमायदीन के साथ टांक सेक्रेटरीट में मुलाकात की और वाक़े के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल करने के बाद धरने के अमायदीन से कामयाब मुज़ाकरात करके कत्ल होने वाले नौजवानों के लवाहिकीन को शोहदा पैकेज यानी दोनों शोहदा और एक ज़ख्मी के लवाहिकीन को दो दो सरकारी नौकरियों समेत बीस बीस लाख रुपए मुआवजा दिया जाएगा।
और लवाकिन की जानिब से नौजवान के कत्ल के इल्ज़ाम में नामज़द अहलकारों पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा। इसके अलावा शहरी आबादी में कबायलियों के मकानात में रिहाइश पजीर पाकिस्तानी फोर्सेज उनको खाली करके मुतल्लिका मालिकान के हवाले करने समेत शहरी आबादी में पर्दे की खातिर गैर ज़रूरी ड्रोन कैमरे का इस्तेमाल नहीं करेंगे। Pakistan डेमोक्रेटिक Movement के सरबराह मौलाना फ़ज़लुर रहमान ने कहा है कि peoples party P D M इत्तेहाद में वापसी की ख्वाहिशमंद है, ताहम हमारी शर्त पर सोच विचार की वजह से ताख़ीर हो रही है, जिसके लिए उन्हें वक्त दिया गया है। उन्होंने कहा कि खुशी की बात यह है कि इत्तेहाद बरकरार है और ईद के बाद पी डी एम का सरबराही इजलास बुलाया जाएगा। अगर peoples party P D M में वापस आकर हमारा मौक़िफ़ तस्लीम कर ले तो हम सेनेट में उनके अपोजिशन लीडर को भी तस्लीम कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि अवामी National पार्टी भी Balochistan अवामी पार्टी से वोट लेने पर पीपल्स पार्टी से नाराज़ है, ताहम उनकी क़यादत को किसी दबाव की वजह से इत्तेहाद से अलायदगी का ऐलान करना पड़ा है। मौलाना फ़ज़लुर रहमान ने कहा कि पीपल्स पार्टी के लिए इत्तेहाद के दरवाजे खुले हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि कमज़ोर मईशत की वजह से कश्मीर पर हमारा मौक़िफ़ तहलील हो रहा है, हम बहुत कमज़ोर पोजीशन पर खड़े हैं। इस सूरत हाल से निकलने के लिए हमें मफाहिमत से रास्ता बनाना पड़ेगा। अफ़गान तालिबान ने नेटो फोर्सेस के कमांडर जनरल स्कॉट मिलर के इस बयान का खैर मकदम किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अफ़गानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज के इनखला का अमल यकुम मई से शुरू हो जाएगा। तालिबान की वेबसाइट पर पीर और मंगल की दरमियानी शब शाये होने वाले एक आर्टिकल में तालिबान का कहना था कि इनखला का ये ऐलान काबिल तारीफ़ है। इस आर्टिकल में मज़ीद दर्ज है कि अफ़गानिस्तान में गैर मुल्की अफवाज की मौजूदगी जंग की बुनियादी वजह है। अब हमें ये खुश उम्मीदी पैदा हुई है कि गैर मुल्की अफवाज के इनखला के बाद अफ़गानिस्तान का तनाज़ा ख़त्म हो जाएगा और मुस्तकबिल में अफ़गान शहरी पुरअमन तरीके से ज़िंदगी गुजार सकेंगे। दूसरी तरफ अफ़गान सदर अशरफ गनी ने तालिबान को इक़्तिदार में शराकत दारी की पेशकश करते हुए कहा है कि कोई भी शख्स जंग और तशद्दुद के ज़रिए लोगों पर अपनी ख्वाहिश नहीं थोप सकता। यही वक्त है कि तालिबान जंग छोड़ दें। तालिबान को इक़्तिदार में शराकत दारी की पेशकश करते हुए अफ़गान सदर का कहना था कि तालिबान पावर शेयरिंग के लिए जमहूरी अमल में आएँ। बुध के रोज़ अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा एंथनी ब्लिंकन ने कहा है कि रूसी एस चार सौ मिसाइल सिस्टम की तुर्की की ख़रीदारी अमरीकी सलामती के लिए ख़तरा है। ब्लिंकन ने कहा कि हमने तुर्की पर जोर दिया है कि वो रूसी मिसाइल मुआहदे को मनसूख करे। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने तुर्की और तमाम इत्तेहादियों पर जोर दिया कि वो रूसी दिफाई निज़ाम ख़रीदने से गुरेज़ करें। उन्होंने मज़ीद कहा कि रूसी दिफाई एजेंसियों के साथ मुआहदे अमरीकी पाबंदियों का बायस बन सकते हैं। ये पाबंदियां पहले से आयद की गई पाबंदियों के अलावा होंगे।
उनका इशारा इस कानून की तरफ था जो रियासतों को नेटो के हरीफ से फ़ौजी साजो सामान की ख़रीदारी से रोकने के लिए तैयार किया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा और लीबिया की मुश्तरका अस्करी कमेटी ने लीबिया में मौजूद गैर मुल्की उजरती जंगजुओं की फौरी वापसी का मुतालबा किया है। लीबिया में अक़वाम मुत्तहिदा के मंदूब यान कोबैच ने लीबिया में सियासी कशीदगी ख़त्म करने के लिए कायम करदा मुश्तरका फ़ौजी कमेटी के अरकान से बातचीत में मशरकी और मगरबी लीबिया को मिलाने वाली साहिली सड़क खोलने में ताख़ीर पर भी अदम इत्मीनान का इजहार किया। यान कोबैच ने मुश्तरका फ़ौजी कमेटी के साथ असलहा से पाक लीबिया, आबादकारी, दोबारा तंजीम और सिक्योरिटी के शोबे में इस्लाहात के लिए कौमी मंसूबा तैयार करने के लिए ज़रूरी इक़दामात पर तबादला ख़याल भी किया। इसी के साथ ही आज के न्यूज़ बुलेटिन का इख्तिताम होता है। दोस्तेन मुराद बलोच को इजाज़त दीजिए और मज़ीद ख़बरों के लिए विज़िट करते रहिए हमारी वेबसाइट Zrumbesh डॉट कॉम को।